बदलते संदर्भ और आज के वर्तमान समय में होम्योपैथी चिकित्सा पूरे विश्व समुदाय के लिए एक वरदान स्वरूप उभर कर सामने आया है। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रत्नेश HOMOEOPATHY HINDI के इस चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। दोस्तों, आज के इस अंक में हम जानेंगे वर्तमान समय में और संक्रमण विशेष की स्थितियों में चर्चित होम्योपैथी दवा आर्सेनिक एल्बम तीस की आखिर इसे ही क्यों लिया जाए के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, वर्तमान स्थितियों खासकर संक्रमण विशेष की स्थितियों में एक प्रतिरोधक के तौर पर आखिर आर्सेनिक एल्बम तीस ही क्यों लिया जाए, इस संबंध में बात करने से पहले आपको यह बताना चाहूँगा कि आर्सेनिक एल्बम तीस दवा का संक्षिप्त विवरण, इसका डोज और उपयोग से संबंधित वीडियो पूर्व में दिया जा चुका है। आप इसको आपके अपने इस चैनल HOMOEOPATHY HINDI के वीडियो सेक्शन में जाकर जरूर देखें, जिससे आर्सेनिक एल्बम तीस और इससे संबंधित विषयों, डोज, उपयोग आदि की सही और स्पष्ट जानकारी आपको मिल सके। दोस्तों, अब बात करते हैं आर्सेनिक एल्बम तीस की कि आखिर आर्सेनिक एल्बम तीस ही क्यों लिया जाए, क्यों ये दवा इतनी चर्चित हो रही है, क्या है आर्सेनिक एल्बम तीस के संक्रमण रोधी बातों का सच। तो आर्सेनिक रिस्पायरेटरी रिलेटेड मेडिसिन श्वसन संस्थान की प्रमुख दवा है। आर्सेनिक में सांस लेने में परेशानी से लेकर श्वसन तंत्र और फेफड़ों तक में संक्रमण से लड़ने की, बचाव करने की और इलाज तक की अद्भुत क्षमता पाई जाती है। साथ ही साथ संक्रमण विशेष की इन स्थितियों में मानव मन में स्वभावतः पाया जाने वाला डर, घबराहट, बेचैनी और यहाँ तक कि मृत्यु भय इसके प्रमुख मानसिक लक्षण हैं। आर्सेनिक एल्बम के इन्हीं सब बातों को देखते हुए और उससे जुड़े लाभ के कारण आयुष मंत्रालय भारत सरकार ने आर्सेनिक तीस का उपयोग एक प्रतिरोधक के तौर पर करने की सलाह दी है।
जीनस एपिडेमिकस और एरिया विशेष के आधार पर खासकर भारत भूमि और यहाँ की जलवायु में और यहाँ पर संक्रमण में उभर कर आ रहे लक्षणों सर्दी जुकाम, खांसी खराश और गले में संक्रमण के साथ सांस लेने में परेशानी आदि की स्थितियों में लक्षणों की अनुकूलता के आधार पर आर्सेनिक एल्बम तीस रोग प्रतिरोधक के तौर पर सर्वाधिक उपयुक्त दवा है। आर्सेनिक एल्बम दवा का प्रयोग तीस पोटेंसी में लगातार तीन दिनों तक सुबह खाली पेट लिक्विड फॉर्म में दो दो बूंद और गोली में चार से छः गोली एवं बच्चों को इसकी आधी मात्रा में देना चाहिए। संक्रमण विशेष की स्थिति में गंभीरता को ध्यान में रखते हुए पंद्रह दिन या महीने में एक बार पर इसको दोहरा सकते हैं। आज के अंक में बस इतना ही। दोस्तों, जाने से पहले आज का ये अंक आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। होम्योपैथी चिकित्सा, ज्ञान विज्ञान और स्वास्थ्य से संबंधित समस्याओं की जानकारी के लिए हमसे जुड़े रहें। मिलते हैं किसी नए नॉलेजफुल वीडियो के साथ, किसी नई जानकारी, नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।